राधे राधे जी, आप सभी का बहुत स्वागत है मेरे channel Vastu tips for home में। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको सिंदूर का एक अचूक उपाय बता रही हूँ, जिसके करने से आपके घर परिवार में चल रहा कलेश दूर होगा। अगर आपके पति आपका कहना बिल्कुल भी नहीं मानते हैं, आप दोनों की बिल्कुल भी आपस में नहीं बनती है, तो इस उपाय को आप जरूर करें। दोस्तों, इस उपाय को आप कभी भी किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं। अगर मंगलवार या शनिवार का दिन हो तो सबसे ही श्रेष्ठ है। दोस्तों, आपको सिर्फ नहा धोकर स्वच्छ वस्त्र धारण करके किसी भी हनुमान जी के मंदिर में जाना है और उनके पैरों के जो दायां पैर होता है, हनुमान जी के दाएं पैर का सिंदूर लेना है और बालाजी का नाम लेकर वो सिंदूर लेके आना है। और सिंदूर लाने से पहले आपको हनुमान जी के आगे एक तिल के तेल का दीपक जलाना है और एक बार हनुमान चालीसा का पाठ करना है। और किसी भी कागज में आप हनुमान जी के दाएं पैर का सिंदूर लेकर आएं। उस सिंदूर को आपको अपने घर का जो मेन गेट होता है उस पर आपको स्वास्तिक बना देना है। आप अपने घर की तिजोरी में भी धन बरकत के लिए स्वास्तिक बना सकते हैं और आपको अपने पति के मस्तक पर वो तिलक लगाना है। अगर आपके पति मस्तक पर तिलक लगाने नहीं देते हैं तो आपको उनकी फोटो पर आपको तिलक कर देना है और थोड़ा सा सिंदूर आपको अपने मस्तक पर भी जरूर लगाना है। बाकी बचे हुए सिंदूर को आपको अपने पास रख लेना है और उसमें से अगर डेली आप अपने पति की फोटो पर उनके मस्तक पर वो तिलक लगाते हैं तो यकीन मानिए आपका पति आपसे प्रेम करने लगेगा। आपके जीवन में जितने भी ग्रह क्लेश चल रहे हैं वो दूर हो जाएंगे। घर में सुख शांति का माहौल होगा और आपके घर में धन बरकत होगी। दोस्तों, इस उपाय को आपको केवल एक ही बार करना है। आप करके जरूर देखिएगा, आपके घर में सुख शांति अवश्य ही आएगी। दोस्तों, वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसको लाइक शेयर जरूर करें। आप सभी को जय श्री राधे।